हेलो हाइ नमस्कार मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज की सेशन में आज हम बात करने वाले हैं बाइलोजी क्लास्ट विल का मोस्ट इंपोर्टेंट कोईस्टन्स कि चरो रहा है कि पापा पापा मुझे कोच का बिस्कृट आई है ना पूच का बिस्कृट चाहिए या च्छे पैकट चाहिए तो कहिए अड़ेगा ना उसको कि आड़ेगा उसको एक बच्चे के पास में एक बच्चे को ना दे दिया एक बच्चे को तीक्स पैकट दे दिया अच्छा है ना यह क्या करेगा उसको अलग अलग कर देगा इसके घर में एक और इसका भाई है तो अपने भाई के लिए तीन पैकट अलग कर देगा और अपने लिए खुद के लिए तीन पैकट रख यघा तो इसी के पास से हेरफ एक सब्सक्राइब। यह कर दिया है तीन करस्पलिटिंग कर दिया टीन कारवन जो सवाल हमें देख रहा है उसमें सबसे पहला जो लाइन लिखा है दलीफ अफ प्लांट इज एन एक्जामपल आफ यानि कि पौधे की जो पती होती है वो किस तरह के एक्जामपल है यानि कि वो पार्टिकुलर टाइप अप टीस्यू है या फिर वो एक आर्गन है कैना आर्गन सिस्टम आर्गन सिस्टम है वो या वो सेल लेवल का आर्गनेजेसन है देखे जो तना होता है पती होता है ये सब क्या होता है आर्गन होता है जैसे हमारे सरीर का एक पार्ट होता है न वैसे ही होता है मुझे एक बात ध्यान आया अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफाइब कर ले और अगर आपके पास दस दिन का भी समय है तो बायो का हमारा कोर्स है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ ऐसे स सब्सक्राइब करते हैं क्वेसिक्स, केमिस्ट्री, मैं बेसिकली दो पार्ट है जो और करके दिया हुआ है सबसे पहला जो सवाल आपके सामने है वो ये कहता है कि विच आउट आप दा फॉलोविंग बिलोंग टू प्रोकरियोटिक किंगडम अब देखिए जो प्रोकरिय इक प्रोकरियोटिक मतलए जिन में थे चेंजंज शनाने वो पूराने उटरेंजने आचुके डवलफ हो चुके मीब बलू ग्रिन आलगी या डाय अटम संझ और इसका जudfa ही जवाह होगा वह होगा अमीबा क्योंकि अमीबा जो है प्रोकरियोटिक इंग्डम से बिलोग करता है ठीक है और मैं करके दिया है वाई एज पैरनकाइमा नॉट अ कॉंप्लेक्स टिस्यू विकाज इट है पैरनकाइमा एक कॉंप्लेक्स टिस्यू नहीं है क्योंकि इसके पास है क्या इसके पास है क्या इसके पास थीन वाल है इसकी बज़े से या फिर वन टाइप ऑफ सेल्स वनली है इसकी बज़े से सिंगल नुकलिया है इसकी बज़े से नो थिकनिंग है इसकी बज़े से और राइट आंसर जो इसका होगा वो होगा B यानि कि one type of cells only आप ध्यान से गर देखेंगे तो पेरेंट काइमा के अंदर पेरेंट काइमा के अंदर एक one type of cells होते हैं तो complex कैसे हो सकता जब एक ही तरह के cells होगे तो single समझने वाली बात है न इसलिए complex tissue नहीं है यह बहुत question number three को रागय बढ़ते हैं और इसमें भी हमें इस तरीके से दो question से जिसमें कोई एक का आंसर हमें लिखना है कि और करके दिया है ठीक है ना answer बैसे आप लिखेंगे 3 जैसे answer copy में लिखेंगे 3 मान लो फर्स्ट का लिखना 3 का फर्स्ट और इसका answer लिख देंगे जो भी A B C D होगा ऐसे करके या हमें second का लिखना है यह second कर देंगे बस इतना ही आपको धियान रखना है ठीक है तो the faulty functioning अगर हम बात करते हैं the faulty functioning of endocrine gland can make a person very short very tall this gland age आखिर वो कौन सा gland है जिसमें fault आने की वजाए से हमारा जो endocrine gland है endocrine gland can make a person किसी को बहुत छोटा या किसी को बहुत लंबा कर देता है तो pituitry है या फिर वो adrenal है या फिर वो थायराइट का है and the right answer is pituitry gland की वजाय से ही अगर default आता है या कोई problem आता है तो वित्ती या तो बहुत short हो जाता या तो बहुत लंबाई उसकी हो जाती है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं हम लोग और करके इसमें कौर दिया है लिखा है which one of the following help in maintaining posture and balance of human body human body को posture maintain करने में और balance लेने में क्या help करता है इन चारों में से brain के part है medulla, cerebellum, cerebrum या फिर bones तो इसका जो सही answer है वो है cerebellum cerebellum क्या करता है कि human mind का एक हिस्सा है जो body के posture और balance को maintain करने में help करता है question no.4 की आगे हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ भी और करके दो questions दिये गए हैं और अगर हम देखे तो लिखा है a pollen grain in its external view is drawn है एक pollen grain दिया external view जो आपको दिख रहा है लिगादा substance which is the chief component of its external layer is वो substance जो की इसका chief component है इसका external layer का cellulose, पक्तिन, protein, sporopolonin and the right answer is sporopolonin क्योंकि यह spor जो होते हैं यहाँ पर आप देख रहे है pollen grain इसका यह external part होता है जो component होता है मेन होता है ठीक है ध्यान दखिएगा आगे बात करते हैं एक और पार नहां दिया है इसमें देखिए क्या लिखा है लिखा है developing pollen grain in an anther are nourished by अगर anther में pollen grain है तो कैसे उसको nourishment कैसे मिलता है उसको portion कैसे मिलता है तो यह चार option दिख रहा है कि epidermal cell है यह outermost layer है middle layer है inner most layer है यह micro spore mother cell है क्या इसका सही answer होगा इसका सही answer जो होगा वो है inner most layer यह क्या करता है एंther में pollen grains को और नारिस करता है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं question number 5 की बात करते है question number 5 क्या बोलता है electrical impulse travel in a neuron from electrical impulse जो है neuron में कैसे travel करता है तो यह सही sequence आपको बताना है exon end exon cell body dead right so exactly sequence क्या होगा दिखिए एक मैं आपको बात बता देता हूँ आप neuron का diagram अच्छे से complete कर लो most important मैं अगर most important बोल रहा हूँ तो most important है और दुसरी बात यह कि अगर उसके नाम आपको ध्यान होगा तो यह सवाल का जवाब पैसे ही जवाब दे दोगे ठीक है तो इसमें जो सही जवाब होगा वो सबसे पहले होगा dendrite फिर होगा cell body फिर होगा action फिर होगा action end this is the right answer ठीक है so this is your next question question number six की हम लोग बात कर रहे है और इसमें जो है अगर हम question number six की बात करते हैं तो इसमें जो questions हमें दिया गया है वो glycolysis से related दिया गया है so basically यहां पर खहे है कि in glycolysis the glucose is broken down in the cytoplasm into pyruvate glucose pyruvate में convert हो रहा है तो उसमें जो आप से पूछ रहा है कि glycolysis की process पे glucose का जो broken हो रहा है cytoplasm into pyruvate के रूप में उसके साथ में कितने ATP molecules यहां पर है ठीक है तो यहां धियान रखेगा कि जब भी glycolysis होगा उसमें जो glucose break होगा cytoplasm into pyruvate में तो वहां पर right answer है कि two ATP molecules होता है इस बात के धियान रखेगा ठीक है ना question number seven के और आगे बढ़ते हैं इसमें एक diagram दिया हुआ the structure from which a new filament of a spirogyra is emerging age अब यहां पर देखिए साब साब आपको जब आंसर मिलेंगे questions तो उसमें लिखा रहा है इसमें लिखा यहां फिलामेंट लिखा है यहां पर जो दिवार outermost हो गया है तो इसमें से लिखा है ना इन चारों में से किस पार्ट से इमर्ज हो रहा है बहार निकल रहा है क्या फिलामेंट और राइट आंसर एज जाएगोर स्पोर फिलामेंट का ठीक है ना आगे बात करते हैं question number 8 की बात करते हैं इसमें दो पार्ट आपको यहां पर दिया है जिसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो पहले बाले में दिखा given below are the pair of modes of vegetative reproduction and their examples so choose the unmatched pair अब इसमें जो वेजिटेटी प्रोपागेशन रिप्रोड़क्शन कहते हैं यह रिप्रोड़क्शन बोलते हैं वेजिटेटीव क्या होता है ना कि जब हम किसी बड़े पौधे का एक हिस्सा इस तरीके से हम लोग डेवलब करते हैं कि वहां रूट्स आ जाया और उसको काटके नया पौधा बना दिया जाया जाया जो फंक्शन बड़े बाले पेड़का होगा वही फंक्शन छोटे बाले पेड़का होगा सेम फंक्शन होगा ऐसे ही अम्रूद आम ऐसे सारे पेड़ों में त्यानियों को जुका कर आधा तोड़ा जाता आधा कन्यक्ट रखा जाता है वहां मिट्टी डाल के सूती कौटन कपड़े बांद दियाता थोड़े थोड़े वहां पर पूबाल डाल के और पानी देते र तो यसे करके यह औप संद लिखें यह है गुत जो जो इसका सही जवाब होगा साधिट को टूब्रस पॉटेटो अब क्यों यहां पर अन्मै Molly नहीं है, unmatched है, क्योंकि potato को stay माना गया, roots नहीं, समझ रहो, यह लिखा है tuberous roots लिख दिया, इसलिए unmatched है, बागी और भी है, सब सही से किमें उपर वाला, ति तीनों का भी आप note कर लेना, क्योंकि तीनों important है अपनी जेगा पर, कहीं से भी पूछ सकता है, ठीक है, आगे बात क clay meidomonas, where the geomits are morphologically identical, but differ physiologically or chemically, as a mode of reproduction, कौन साथ clay meidomonas का, जहां इसके geomits जो होते हैं, वो यहां पर बोल रहा है कि morphologically identical होता है, morphologically identical एक जैसा होता है, बट physiologically, जैसे physical बोलते हैं, physiologically और chemically different होता है, तो अब हमें कुछ option यहां पर दिये गए है, ठीक है, अब जो chapter पढ़ेगा, उससे को समझ में आएगा, ध्यान देना, जब तक biology पढ़ोगे नहीं, तब तक कुछ समझ में नहीं आएगा, पोई ध्यान देना, तो इसमें जो options जो होगा, जैसे की, ओगेमी लिखा है, एनिसोगेमी लिखा है, यसाइने गेमी लिखा है, आईसोगेमी लिखा है, तो सही answer जो होगा, वो होगा, आईसोगेमी का, ठीक है, आगे बात करते हैं, question number 9 भी देखिए, question number 9, कम समझ में 10 सवाल तो इस part में कर लिया जाए, बाकी क हम आगे आपके लिए काम करते देंगे, एक्जाम तक हम भी पूरा करवा देंगे, लेकिन हम suggest क्या करेंगे आपको, कि आप बायो का जो content है, उसको chapter wise पढ़ें, that will more helpful for you, आप ऐसे randomly questions पढ़के जाएंगे, तो ज़रूरी नहीं कि यही सवाला है, बढ़ आपको pass करना, अच् दिन कभी समय आपके पास है ना, आप बहुत अच्छा कर लेंगे, हमारे course में जो design किया है, आगे बढ़ते हैं, question number nine, leading sales in human testis secrets, यह produce, जो leadig होता है, leadig sales है, जो human testis में होता है, वो क्या secret करता है, seminal fluid, testosterone, asperm, या white, wisconsin, alkaline secretion, और सही answer है, testosterone निकालता है, ठीक है, इसका और करके दिया है, यहां पे, the embryonic stage that get implanted in the human uterus, human uterus में implant किया जाता है, इंप्राणी के stage कौन सा है, तो blastocytes, blastocytes, amodula, gigot, fetus, and इसका जो सही जवाब है, वो है, blastocyst, ठीक है, आगे बात करते हैं, question number ten की, एक तो dominant character होता है, एक recessive character होता है, एक recessive character होता है, इसको ध्यान दिजएगा, और सही answer जो इसका है, character statement है, yellow port color क्या होता है, इससे शिवोता है, मुझे लगता है कि लगवख 15 minute का ये video होगा, इसमें हमने इस तरीके सा आपको design क्या है, deal क्या है, ये तो हम बीच वीच में लाते रहते हैं, देखिए, अभी हमने आपको जो है, एक on demand का पूरा question paper दे दिया, तो हमने कहा था, जो सारे लोग exam दे रहें, सब इसमें देंगे, तो basically कहने का मतलब क्या है ना, कि जब आप पढ़ाई करते हैं, जैसे देखिए कैसे पढ़ाई करना है, मान के लिए आपके पास 10 दिन का समय, 10 दिन का target बना के चलिए, ठीक है, क्या-क्या ध्यान देना होता है biology में, एक तो देखिए important diagram हो गया, diagram का बहुत बड़ा खेले, diagram का बहुत बड़ा खेले, diagram साब को आना चाहिए, diagram में उनके name भी पता होना चाहिए, और ध्यान रखे थोड़ा function बेगरा भी पता हो जाए कि इसके क्या-क्या function है, that's well and good, बहु कोई से सवाल आ जाएगा ना, आपको भी नहीं पता है, वो कौन से पार्ट से पूल देगा, अब ये diagram में उनको पता था, जैसे आया था neuron का वहां साब मिल गया, कहीं definition से match कर गया, कहीं किसी से कहीं, कहीं function वाले से match कर गया, तो एक jack हम इस तरह समनी पढ़ सकते कि एक particular type प कर सकता है, इनके नाम तो और अजीब अजीब होते हैं, प्रैक्टिस करके किया जा सकता है, लिख लिख कर किया जा सकता है, थोड़ा सा मेहनत है, अगर आप इसको कर देंगे, तो मुझे लगता है बहुत अच्छा हो सकता है, फिर भी अगर आपको हमारे free counseling, या कोई dart, या तो time लग जाता है, बट reply जरूर आपको मिलेगा, ठीक है, तो इसी के साथ मैं इसी कोई हैं पर wind up कर रहा हूँ, उमीद करूँगा कि आप मेहनत से आगे बढ़ेंगे, और मेहनत आप smart तरीके से करेंगे, जिससे कि आप जितना भी पढ़ें, उतना आपका complete होते चले, 100% प पढ़ना है, हमें पूरा ही पढ़के जाना है, बट हमें इस तरीके से पढ़ना है कि हम जो पढ़ें ध्यान रहें, और ये questions हाल फिलाल के मंस में पूछा गया है, और किस exam में पूछा गया है, वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे, और इन questions के अच्छी तयारी आपको कर लेनी है, क्योंकि ये most important है, latest पूछा गया है, तो आपके exam में भी आज सकता है, इस वीडियो का start करने से पहले हम चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन क्लिक कर लो, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब बटन, चैनल के ग्रो के लिए बहुत जरूरी है, चैनल जितना ज़्यादा ग्रो करेगा, हम उतना ज़्यादा से ज़्यादा उन विद्यारतियों तक पहुंच पाएंगे, जिनको आज की डिट में हमारे जैसे counselor, teacher और एक अच्छे गुरू की ज सलाइबा, fever, ठीक है न, मैं केवल और केवल questions डिल करूंगा, ये questions बहुत secret तरीके से मेरे पास आया है, और मैं आपको बस इतना बता दूँ कि जो exam अभी हुआ है, अक्टूबर के बाद में, ठीक है न, उन on-demand exam में से इसी एक exam का बहुत secret तरीके से मेरे पास ये questions आया है, वही questions हम आपको यहां आपके साथ डिल कर रहे हैं, अगर आपका exam public exam में है, याप्रिल या अक्टूबर में है, तो भी इसमें most of the questions PE chapters के होते हैं, तब भी आपके लिए best होगा, और अगर आपका on-demand है, फिर तो आपका बले-बले कोई दिक्कत वाली बात ने है, फिर भी म आते हैं, यहां पर, how the gene therapy help an individual to correct genetic defects, ठीके न, अगर आप Hindi medium के भी द्यारती है, कुछ नहीं करना, simple questions को खाली लिख लेना, questions को लिखने के बाद, आपका जो Google है, आजकर सब कुछ कर देता, Google पे लेंस लिखा होता, translator का photo click कीजिए अपना और translate कर देगा, हिंदी में, जिस लिं two marks का है, यानि कि जो human का sperm है, उसका आपको एक diagram बनाना है, और इसमें आपका कोई भी तीन parts के नाम यहां पर लिखना है, सुक्रानू का diagram बना कर, ठीक है, question number 4 की बात करते हैं, why pregnant women need more calcium and phosphorus, जो pregnant women होते हैं, उनको ज़्यादा calcium and phosphorus की जरुवत क्यों पढ़ती है, and why a 12 year old age prescribed vitamin A, यह two marks का है, अगर 12 साल का कोई है, तो उसको क्यों vitamin A prescribed किया जाता है, यानि suggestion दिया जाता है, उसको लेना चाहिए, जो source है, अब questions note करते चलिए, ठीक है, answers तो मेरे पास भी नहीं है, अभी instantly आया, तो मुझे लगा सबसे पहले हम आप तक पहुंचा देते हैं, बात में फ you as an individual conserve electricity at home, घरों में कैसे आप बिजली को individually अपने लेबल पर अपने घर के बिजली को कैसे बचाते हैं, ठीक है ना, question number 6, classify kingdom monera into three groups and describe the habitat of three types of archaebacteria, देखिए यह six marks का है, यानि इसको detail में लिखना पड़ेगा, और यह जैसे सवाल बड़ा important होते हैं, ठीक है, important मतला important, important बता दिया, तो important ही रहेगा, question number 7, list three ways in which an individual can contribute effectively to the management of, आपको ऐसे तीन तरीके बताने हैं कि कैसे कोई भी, individually मतला कोई भी वेकती, किस तरीके से contribute कर सकता है, effectively, कि स्टीज के management में, forest and wildlife, यानि कि जो जंगल होता है, one होता है, और वहां की जीब जनतु है, उनका management, water resources, पानी कैसे, हम लोग अच्छे से use करें, और हम आगे लेके चले, ताकि आने वाली पीड़ी भी उसका use कर सके, coal and petroleum, तो तीन पार्ट है, six marks का है, यानि टू absorb nitrogen from the soil, तो कैसे जो plant है, वो मिट्टी से nitrogen को absorb करता है, ठीक है न, question number nine, why is iron considered as micronutrients, so iron को क्यों, एक तो मेक्रो होता है, माइक्रो, तो माइक्रो वाला जो होता सबसे छोटा होता है, तो क्यों iron को micronutrients consider किया जाता है, question number 10 की बात करते हैं, explain the terms, हमें बताना है, necrosis, chlorosis and micronutrients, इन तीन टर्म को हमें explain करना है, मार्क्स बगरा तो एक खरिया नहीं है, आगे बात करते हैं, question number 11 की बात करते हैं, question number 11 क्या कहता है हमारा, question number 11 करता है, how would you find genotype of a tall pea plant bearing white flowers, कैसे आप find करेंगे genotype, एक लंबे मटर के पौधे का, जिसके पास white flower है, यानि कि सफेद फूल है उसके पास, फूस पर है, explain with the help of a cross, यानि जो cross बनाते हैं, वो करके दिखाईए, name the type of cross you would use, तो उस तरह का कौन सा cross, किस type का cross आप उसका नाम भी बताना आप को यहां पर, question number 12 की बात करते हैं, list the importance of pollination and fertilization in angiosperms, तो आपको angiosperm में बताना है, कि pollination का and fertilization का क्या-क्या important है, मतलब लिखा ने, list the importance, क्या importance है, क्यों जरूरी है, ठीक है न, आगे बात करते हैं, question number 13 का है, endoskeleton and locomotion organ in echinodermata, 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 तो यहां बलिखा, echinodermata में जो है, जो endoskeleton होता है, और locomotion organ होता है, जो उसका part है, वो आपको दिखाना होगा, यह सारे important है, मतलब देखिए, अगर कोई questions में, आप solve करने के लिए जा रहे हैं, एक diagram है, तो कोशिस किजिए, उसके दिखिद के कुछ और point पढ़ लीजिए, ज़रूरी थोड़ी है, कि जो हमने यहां बताया है, जी, वही बहला पूछ देगा, अगर ऐसा होता, तब तो हम आपको सीरोटी के साथ बोल देते हैं, कि ठीक है, यही पढ़के चले जाओ, लेकिन हम क्या बोल रहे हैं, इस जैसा है, लेवल, देख लिजिए, लेवल कहीं से डाउन नहीं है, यह questions का, a starfish and brittle star belong to the same phylum name it, तो starfish और जो बिटल होते हैं, बिटल स्टार होते हैं, वो एक ही phylum से लंक्स में होता है, तो वहाँ पर किस तरह जाता है, वो हमें बताना है, वहीं तो carbon dioxide और oxygen का exchange होता है, इसका लाबा है, हमें बताना है, diagrammatic representation of non-cyclic photo phosphorylation, तो यह हमें बताना है कि जो photo phosphorylation है, उसका एक diagram बना कि हमें represent करना, और वो non-cyclic वला हमें बताना है, question 17 क्या कहता है, identify follicle and secondary follicle in diagram, तो diagram में आपको बताना है कि follicle और secondary follicle के बारे में, question 18 के बात करते हैं, trace the path of blood as it flow through entire circulatory system, तो blood के बारे मताना है कि पूरे बोडी में जो entire circulatory system है, हमारा उसमें कैसे flow करता है, question 19 की बात करते है, what changes in diet can help an obvious person to lose बेट, मोटे आदमी को जो है, कैसे अपना बजन कम करने में, diet में क्या-क्या चीज़ों में बदलाव लाना चाहिए, वाजली चीज़े नहीं खानी चाहिए, junk food नहीं खाना चाहिए, मेदा गस्वमान नहीं खाना चाहिए, कुछ इस तरह की चीज़े आप इसमें कर सकते है Question number 20, How has genetic engineering helped in the treatment of diabetes in humans? Genetic engineering कैसे इंसानों के जो मधू में, यादिविटेज की बिमारी उसमें help करता है, name the disease which has been treated by genetic engineering, तो उन बिमारी का नाम बताईए, जो genetic engineering के दवारा ट्रीट किया जाता है, यह ठीक किया जाता है, बोल सकते हैं, Question number 21, What are, हम बोल सकते हैं, polysaturide vaccines, उनका नाम बताईए, किसी दो भीमारीयों का जो इनमें इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, इसका लाभा Question number 22, Why is a yeast used in wine making industry, नहीं सराब बनाने के लिए, इस्ट का इस्तेमाल होता है fermentation आपने सुना है, तो कैसे इसका होता है, क्यों होता है, इसका region आपको देना है, वेसके लिए पूछ रहा है, Question number 23, In bacteria, cellular respiration occurs, in, कुछ धूरा questions लगता रहा गया यह, In bacteria, cellular respiration, देख लेना यहां पर कुछ धूरा रहा गया है, ठीक है, यह questions बट इतना है कि बैक्टीरिया का cellular resp respiration के बारे में है, यह topic, और 24 है, after fertilization, moss plant gives rest to, यह भी थोड़ा धूरा है, ठीक है, यह topic मैं आपको बता रहा हूँ, fertilization है, moss plant का है, यह topic का पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि मेरे पास just महुंचा है ना, तो मैंने कहा सबसे बढ़े आपको बता देते हैं, photosynthesis in C4 plant is relatively less because, मुझे लग रहा है, यह फिलप्स होगा, फिलप्स का होगा, धूरा नहीं है, ऑकर इन डैस नहीं कर दो, फिल करने का, after fertilization, moss plants gives rest to, डैस कर दो, यहां फिल करने का questions, ठीक है, बट डैस का होगा, photosynthesis in C4 plants, relatively less because, यहां अंसर होगा, question 26, why is fertilization in angio sperm described as double, तो आखिर क्यों angio sperm, जो fertilization हो तो angio sperm में उसको, हम लोग double describe करते हैं, question 27, 28, last 27, it is commonly believed that only roots develop below the ground, हमें केवल यही था, बिल्बिस्वास क्या जाता, कि इनकी ground के अंदर के वल roots develop होता है, so how would you prove that potato tuber is a stem not a root, तो जो मतलब आलू होता है, वो तो जमीन के अंदर ही होता है, और उसको हम roots में नहीं consider करते हैं, बलकि तनाइनी stem में consider करते हैं, तो अफवाद कहेंगे, तो अफवाद नहीं है, हम जो believe करते थे, वो हमारा गलत था, कि हम खाली roots को मानते थे, पाकिट का अंसर लिखिएगा, question 28, researchers were able to identify the pollen grains of a certain species from a large collection of pollen upon observing, जो researches हैं, वो क्या able हो चुके थे, कि इस चीको identify करने के लिए pollen grains, इसका एक certain species का, कहां से from a large collection of pollen upon observing, जो observe कर रहे थे, बहुत सारे pollen में, यह सारे questions था, जिसको आप note कर लिजे, I hope कि यह questions आपके लिए useful रहेगा, आप इन questions का answer लिखेंगे, और मैं again आपको बोल रहा हूँ, कि जब आप answer लिखेंगे, इससे related topic जरूर पढ़ लेना, जिससे मिलते हैं, जरूर पढ़ लेना, इससे होगा क्या, कि आपको यह idea लग जाएगा, कि अगर इस topic से पूछा है, तो इर्द गिर्द के पड़ोसी topic भी इसके देख लिया जाए, तो इस तरीके से जो है, समय समय पर हम आपको update करते रहते हैं, हलाकि biology का हमारा एक course है, जो हमारे app में available है, आप हमारे app को download कर सकते हैं, description में हमने link दिया है, जो channel का नाम है, GCC, NIS Classes, वही हमारे app का नाम है, जो लोग iPhone वेगरा यूज करते हैं, उनके लिए भी हमने अलग system दिया है, इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बागी ऐसे ही आप पढ़ाई करते हैं, महिनत करते हैं, हमारा free telegram and whatsapp channel को join कर सकते हैं, बाकी इनके answers लिखिए, और answers लिखने के बाद आप हमें whatsapp पे या telegram पे भेज भी सकते हैं, मैं इसको देख भी सकता हूँ, अगर आप इनके answers लिख लेते हैं, तो एक बार देख लोगा क्या कैसे है तरीका, तो that will be best, मैं इतना कर सकता हूँ आपके लिए, तो thank you so much, we see all the best. आपके लिख्ड़ब